नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपकी ही चैनल में। चर्चा करेंगे दोस्तों मार्केट की कल के लिए। कल है बुधवार का दिन और तारीख होगी 24 अप्रैल, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल। कुछ होता है भाई कल के दिन, क्या होता है? आ, कल, अरे कल, कल तो भैया गॉड ऑफ क्रिकेट इनका जन्मदिन है, ठीक है, सचिन, सचिन तेंदुलकर का बर्थडे है कल ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल। चलिए अच्छा दिन है भाई। एक ऐसा प्लेयर, ठीक है, जो सेंचुरी मारता था, स्टॉक मार्केट ऊपर जाता था एंड यूएस की क्या कहते हैं जो प्रोडक्शन थी उसका रेट डाउन हो जाता था। ऐसा इम्पैक्ट था बंदे का, ठीक है। चलिए हम एनालिसिस करते हैं अपना मार्केट को लेके। देखिए दोस्तों, मैं एक चीज़ तो पहले क्लियर कर दूं आपको, निफ्टी एंड BANKNIFTY ये दोनों वो नंबर क्लिक कर चुके हैं, ट्रिगर कर चुके हैं, जहां से निफ्टी का टारगेट बाईस पाँच सौ के लगभग आना चाहिए एंड BANKNIFTY का टारगेट forty eight thousand five hundred के लगभग आना चाहिए, ठीक है। ये पॉइंट नंबर वन बिल्कुल हो चुका है। और नंबर कौन से हैं? BANKNIFTY का है four eight zero seven zero and Nifty का क्या है आप सबको पता है बाईस तीन सौ पचास, ठीक है। अब दिक्कत क्या है, मतलब घर में कैरी क्यों नहीं कर पा रहे हैं हम? कल की भी कैंडल रेड थी, मतलब ओपनिंग के नीचे क्लोजिंग थी, ठीक है। आज की भी कैंडल वही है, ओपनिंग के नीचे क्लोजिंग है, तो ये भी रेड कैंडल है, ठीक है। तो है तो मार्केट देखिए ठीक ठाक, मार्केट में कोई खराबी नहीं है, पर यहाँ पे अगर हमको हल्का सा नीचे मिले, ठीक है, ये क्या कहते हैं बाईस हजार दो सौ के आसपास थोड़ा सा रिट्रेस करे तो एक बाइंग का एरिया बनता है, या बाईस तीन सौ कुछ मतलब नीचे की तरफ मिले तो एक बार को हम बाई कर सकते हैं, ठीक है। देखिए मार्केट का क्या है, ये एक जोन है, ये वाला दिख रही है आपको एक कैंडल, ये वाली कैंडल दिख रही होंगी आपको, इसने इसके अंदर एंट्री ले ली है। और कब एंट्री ली है, ठीक है, ये तो यहां से भी गिर गया था, यहां पे भी नहीं कर पाया, इसने इस दिन एंट्री ली है जब इसने ट्वेंटी टू थ्री फिफ्टी को क्लिक किया, ठीक है। अब ये ऊपर एक हम शॉर्ट करने का सोच रहे थे, वो हम कब सोच रहे थे, जब ये इस लाइन के नजदीक हो, मतलब या तो ट्वेंटी टू फोर सेवेंटी के आसपास मिले, मतलब इससे ऊपर ऊपर बाईस पाँच सौ के आसपास कहीं मिले, जिसमें सुबह जो मैंने चर्चा की थी कि ये एसएल लगा के एक बार शॉर्ट किया जा सकता है, बट वो खुला ही बिल्कुल बीच में, तो फिर तो ट्रेडेबल था ही नहीं। मैंने कोई आपको ट्रेड भी नहीं दिया कि भाई इसको ट्रेड किया जा सकता है इंडेक्स को। और भैया जो मंगलवार है ना, वो फाइनेंस निफ्टी के इतने बोरिंग होने लग गए हैं मंगलवार ट्यूसडे, बहुत बेकार। तो वो अंदाज़ा मुझे लग गया था, टेलीग्राम पे मैंने आपको बता दिया था कि इंडेक्स को अवॉइड ही कीजिए, ठीक है। यहाँ पे अब आप देखेंगे हम कल क्या कर सकते हैं। देखिए ये जो नीचे वाली लाइन मिल रही है ना, अब होगा क्या, आप बिल्कुल इस जोन के प्राइस एक्शन को देखिए, ये जो दोनों जोन है जहां मैंने ये चश्मा टाइप बनाया दो, ये दोनों एरिया को देखना है। इसमें क्या है, जब प्राइस इसके, तो ये जब जब इस लाइन के आसपास आएगा यहाँ पे, तो आपकी बाइंग ट्रिगर होगी, ठीक है। और जब ये इस लाइन के आसपास आएगा तो एक आप शॉर्ट साइड का ट्रेड ले सकते हैं। तो इसमें आने का मतलब है इसकी रेंज यहाँ तक तो ओपन हो गई है बाईस पाँच सौ के आसपास तक, ठीक है। तो ये ट्रेड या तो लिया जाए कि हमें हल्का सा ये इस लाइन के ही आसपास मिले, बाईस हज़ार तीन सौ के आसपास मिले, बाईस हज़ार दो सौ साठ के आसपास मिले, कुछ ऐसा मिले, यहाँ कहीं मिले, फिर हम बाइंग करें ये, तो फिर हमें मोमेंटम मिलेगा। मार्केट ऐसा नहीं है कि आप देखिए बुलिश है, बुलिश नंबर हो गया तो मैं घुस जाऊं इसमें, ठीक है। आपको एक तो कंफर्म हो गया कि भैया कमज़ोर नहीं दिख रहा है, तो आपको बाइंग का एरिया फिर देखना पड़ेगा, है ना। तो ये है, अगर या तो हमें नीचे मिले तो हम बाइंग करना चाहेंगे, ठीक है, या फिर हमें इस लाइन के आसपास मिले तो एक शॉर्ट का अटेम्प्ट करना चाहेंगे। घर लेके जाने का मतलब नहीं है, वो क्लियरिटी नहीं आ रही है, मतलब जो चेक बॉक्स है मेरे, ठीक है, वो जब तक सारे टेक्निक कैंडल मेरे को ग्रीन चाहिए भाई। अगर मुझे, मेरा सबसे बेसिक रूल है, और ये आप भी अपना लो तो बहुत अच्छा। सेटअप होना बहुत ज़रूरी है, तुक्के में ट्रेड ज़िंदगी भर नहीं कर पाओगे। अगर घर में कोई कोई भी कॉल कैरी करके जानी है तो भाई वो कैंडल का कलर ग्रीन होना चाहिए। सिर्फ एक केस में कभी-कभी नीचे की तरफ हैमर आपकी हेल्प कर सकता है, ऐसे करके हैमर हो, ठीक है, जिसकी डंडी कुछ ज़्यादा ही ऐसे लंबी हो, और ये यहाँ पे सीन सिनेरियो बदल सकते हैं। कभी हैमर मिले नीचे रेड कलर का तो भी आप ट्रेड लेके जा सकते हैं, ठीक है। और ग्रीन कलर में हैमर छोड़ना नहीं है, वो तो बी टी एस टी है ही है। ग्रीन कलर का हैमर तो बी टी एस टी है भाई, वो स्टॉक अगले दिन के लिए। तो ये है निफ्टी, ठीक है। ऊपर की तरफ यहाँ पे है, है सेल की अपॉर्चुनिटी, नीचे की तरफ है यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी। जो बीच में हाथ लगाएगा उसके हाथ में मिलेगा क्या, बाबू राव का तंबूरा, ठीक है, वो एक हाथ से लेगा। ब्रोकर के लिए ट्रेडिंग नहीं करनी है, ट्रेडिंग अपने लिए करनी है। आपने ब्रोकर को ब्रोकरेज देनी है, यहाँ यहाँ बीच में हाथ लगाओगे जल जाओगे, ठीक है। अब छोटे टाइम फ्रेम पे ये देखिए, ये proper sideways market, proper sideways, ठीक है। अब बात आती है बियर की। देखिए इंट्राडे पैटर्न पे तो कहीं से भी कैसे भी शॉर्ट किया जा सकता है। एक बार को आप सेल अटेम्प्ट ले सकते हैं, ये यहाँ से टूटा तो घर में, ठीक है। इंट्राडे में, इंट्राडे में हो सकता है आज किसी ने लास्ट में सेल कर दिया हो यहाँ पे पैटर्न देख के पाँच मिनट का। मैं इंट्राडे की शॉर्ट की बात नहीं कर रहा। ये देखिए, अगर आपने यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर रखी होगी तो ये हो सकता है आपने लिया हो, ठीक है। इंट्राडे की मैं बात नहीं कर रहा, ठीक है। ये किसी ने ऐसे ड्रॉ किया हो, वो, वो आप इंट्राडे का आपका अपना सेटअप है, मैंने वीडियो बना रखी है, ठीक है। यहाँ पे मैं गाइड थोड़ी कर सकता हूँ कि भाई ये लेवल, ये तुम ये पॉइंट कैप्चर कर लो, अदरवाइज तो प्रॉपर साइडवेज मार्केट है, ये कुछ हुआ ही नहीं है मार्केट में। कल के दिन आप इंट्राडे ट्रेड लेना चाहते हो तो ये दो चीज़ मार्क कर लो, इसके ऊपर जाएगा तो डेफिनेटली ये जो रेंज है ये ऊपर की तरफ आपको टारगेट दे देगी। देखिए चलिए कल का मैं आपको इंट्राडे सेटअप बताता हूँ। ये पकड़ा यहाँ से बक्सा, ये लिया, बस। अभी कितने पॉइंट का बक्सा है, इतने पॉइंट आपको कल मिल जाएंगे। ये है यहाँ पे बाईस चार सौ बीस, बाईस, ट्वेंटी टू फोर ट्वेंटी, ये नीचे है ट्वेंटी टू थ्री फिफ्टी, हाँ थ्री फिफ्टी। तो ये सत्तर पॉइंट आपको इसके ऊपर मिलने चाहिए, ठीक है। साठ, साठ से सत्तर पॉइंट यहाँ से तोड़ेगा तो आपको ये बाईस तीन सौ के आसपास मिलना चाहिए। पचास, साठ, सत्तर, इसमें से कुछ भी आप कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। एक मिनट, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, ये मेरा बेचारा बच्चा कोई घर पे आया था उसके पीछे पड़ गया। एक्सट्रीमली सॉरी फॉर डिले, ठीक है। पचास, साठ, सत्तर पॉइंट आप इसके ऊपर मिले वहाँ से ले सकते हैं, इसके नीचे जाए वहाँ। ये आपका कल का इंट्राडे सेटअप बन गया, कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ, अब बात आती है घर में पुट लेके जानी है कि नहीं। भैया वही लेवल है twenty two thousand one hundred, इसके नीचे क्लोजिंग चाहिए, आप घर में पुट कैरी करके जाइए जैसे पिछली बार किया था। टारगेट इक्कीस नौ सौ, ठीक है, इक्कीस सात सौ, इक्कीस पाँच सौ, ठीक है, यहाँ मिले पचास परसेंट बुक एसएल कॉस्ट पे, इसके नीचे मिले साठ से सत्तर परसेंट बुक एसएल इक्कीस नौ सौ पे। और जैसे पिछली बार क्या हुआ, पिछली बार यहाँ कहीं बीच में से घूम गया तो हम इतना ही ले पाए, ठीक है, एसएल यहाँ पे आके हिट हो गया, वो बाद की बात है। तो ये है फिलहाल मोटा मोटा निफ्टी जो मुझे समझ में आ रहा है, है ना। यहाँ पे इंट्राडे में भी कोई खास अपॉर्चुनिटी शायद कल मिल जाए, क्योंकि आज बिल्कुल कंसोलिडेट, जैसे देखा आपने बीएसई, बीएसई को देखा होगा आपने किस प्रकार से उसने आज के दिन ही छप्पड़ फाड़ दिया, ठीक है। तो चीज़ अगर फंसी हुई निकलती है, फंसी हुई निकली आज मत, तो पक्का डेफिनेटली मूव देगी। तो आज क्या है, मार्केट आज फंसा रहा है। कल अगर आप इंट्राडे ट्रेड करना चाहते हैं तो वो बहुत ब्यूटीफुल सेटअप है जो मैंने आपको बना के दिया है, ठीक है। ये बहुत ब्यूटीफुल सेटअप है इंट्राडे के लिए अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं, डेफिनेटली आपको पचास अप से सत्तर पॉइंट ऊपर नीचे की तरफ मिलने चाहिए डेफिनेटली, ठीक है। चलिए ये हो गया निफ्टी, ज़्यादा कुछ बदलाव नहीं है, जैसा कल का एनालिसिस था वैसा ही मिलेगा आपको, है ना, ठीक है। अब चलते हैं BANKNIFTY पे। बीच में एक बार Disclaimer, ये है Disclaimer, इसको देखिए पढ़िए समझिए, है ना, दिखाना भूल गया मैं। अब आ जाइए दोबारा से BANKNIFTY पे। ये दोस्तों BANKNIFTY, BANKNIFTY बुलिश है, ठीक है। कैंडल रेड बनी है वही, तो कैंडल रेड बनी है तो घर पे कैरी करके नहीं जा सकते भाई, सिंपल, ठीक है। अब ये कल क्या करेगा, ये भी पूरा साइडवेज रहा है, पर आप देखेंगे तो ये, ये तो भाई ये मिल सकता है, ये लाइन मार्क करके रखिए, इसके ऊपर अगर ट्रेडिंग होती है सेम जैसे बीएसई का सेटअप था, BANKNIFTY का सेटअप ऐसा ही है। ये होता है बुलिश फ्लैग, ये यहाँ से काटेगा तो ट्रेड कीजिए इसको, ठीक है। अगर मैं लेवल बताऊं आपको तो लेवल क्या निकलेगा, वैसे तो फोर एट सेवन ज़ीरो इसके ऊपर निकले बाय है, ये वही है, ठीक है। फोर एट ज़ीरो सेवन ज़ीरो इसके ऊपर बाय कीजिए, एसएल यहाँ पे आपको फोर सेवन नाइन थ्री ज़ीरो का लगा लीजिएगा, ठीक है। कभी-कभी बदमाशी होती है, बाय कीजिए, ये टारगेट है फोर एट फोर सेवन ज़ीरो, ठीक है। डोंट मिस, डोंट मिस. नीचे इधर कहीं आएगा अवॉइड, ये ट्रेडेबल जगह नहीं है, ठीक है, ये ट्रेड करने लायक जगह नहीं है, है ना। तो ये है दोस्तों कल के लिए एनालिसिस, ज़्यादा कुछ बोलने के लिए है नहीं, मार्केट में कुछ कुछ हुआ ही नहीं है तो हम उसको ज़्यादा एनालाइज करें क्या। साइडवेज हो गया, प्रीमियम मीटिंग हो गई और कुछ नहीं हुआ मार्केट में, जहाँ था वहीं का वहीं है, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच।